दोस्तों आज हम आपको इस क्राइम के दुनिया के सबसे अनोखी कहानी सुनाने वाले हैं। कई बैंकों और फैनेंशियल इंस्टिशन से कई बिलियन डलर चुला कर चरिटी में दे दिया। यह अपने आप में इतना बड़ा क्राइम था कि वह अमेरिका के FBI और इंटर पोल के टॉप टेन लिस्ट में आ चुका था। क्या है हमजा बेंडलाज की कहानी। क्या वह अलजेरिया के TG उजू में साल 1988 में हुआ था। वह बच्पन से ही दिमाग का बहुत तेज था और कम्पीटर से खेलने में उसे बड़ा मज़ा आता था। जब वह बड़ा हुआ तो वह कम्पीटर को हैक करना शुरू कर दिया और देखते ही देखते वह एक हैकर बन बेंडलाज का दिमाग इतना शातिर था कि वह कुछ ही समय में दुनिया भर के पाँच भाशाओं को सिख लिया। इससे उसे दूसरे देशों के कम्पीटर को एकसेस करने में हेल्प मिलती थी। थोड़े दिनों के बाद उनकी दोस्ती रशिया के एक हैकर एलेक्जेंडर इन दोनों ने मिलकर एक मालवेर यानि की कम्पीटर का वैरास बनाया जिसका नाम रखा स्पाई आई बोटनेट। इस दौरान वह अपना कोड नेम भी रखे हुआ था जो बी एक्स वन और डेनियल एच बी था। इस वैरास के मदद से वह अमेरिका और यूरोप के बैंको और फैनेंसियल इंस्टिचूशन के कम्पीटर में घुसने की कोशिश करता था। जैसे ही वह उन कम्पीटर्स को अपने कंट्रोल में कर लेता वैसे ही वह उससे जुरे सभी बैंक अकॉंट्स को खाली कर देता था। वह जितने भी कम्पीटर्स में घुसने की कोशिश किय उसको लगभग सभी में काम्याबी मिल भी गई। यही वजह रही कि साल 2007 से लेकर 2011 के बीच वह करीब एक करोड कम्पीटर से लगभग 200 मिलियन डलोर की चोड़ी कर चुका था। इसलिए अब इंटरपोल भी उसके पीछे लग चुकी थी। यह मामला संसनी खेज होता चला गया और अब हमजा बेंडलाज एक हाई प्रफाइल क्रीमिनल बन चुका था। अपनी गिरफतारी के समय हमजा ने किसी तरह का कोई विरोध नहीं किया और आराम से गिरफतार हो गया। उपर से वह अपनी बीबी को बोला कि वह बेटी को लेकर इजिप्ट चले जाए। इसके बाद उसकी बीबी और बेटी इजिप्ट चली गई। अपनी गिरफतारी के समय उनके चेहरे पर मुसकान थी और वह हस रहे थे। दुनिया भर के मिडिया ने इस छन को अपने कैमरे म कैद कर लिया और उसे स्माइलिंग हैकर या हैपी हैकर का नया निकनेम मिला। जब पूरी तरह से इंटरपोल और FBI द्वारा उसे इडेंटिफाई कर लिया गया कि यही हैकर हमजा बेंडलाज है तो इसके बाद मई 2013 में उसे थाइलेंड से प्रत्यरपित करके अमेरिका ला गया और हमजा ने भी अपना जुर्म कबूल कर लिया हमजा बेंडलाज को 30 साल तक की जेल और 14 मिलियन डॉलर जुर्माने के रूप में चुकाने की सजादी गई हमजा की गिरफतारी के करीब 6 महिने बाद उसके सासी हैकर एलेक्जेंडर एंडरिविच को 1 जुलाई 2013 को अ इन दोनों पर अमेरिकी कोर्ट में सुनवाई की गई जिसमें हमजा बेंडलाज की सजा को कम करके 18 साल कर दिया गया और उसके सासी हैकर एलेक्जेंडर एंडरिविच को 9 साल की जेल की सजा सुनाई गई इस फैसले को सुनाते हुए कोर्ट ने कहा कि अपने रिपोर्ट में अमेरिका के नियाई विभाग ने अनुमान लगाया कि यह स्पाई आई वाइरस ने लगभग एक अरब डलोर की चोड़ी की थी 2010 और 2012 के बीच इससे affected बैंकों ने इस malware से हुए नुकसान की मरमत की जो काफी मुश्किल भरा रहा इस फैसले के आने के बाद बेंडलाज के वकील ने कहा कि वह अदालत के इस फैसले के खिलाफ आगे अपील दायर करेगा लेकिन हमजा ने खुद ही कोट में बोल दिया कि यह पैसे उसने चुराए हैं और उसे चैरिटी में दान कर दिया है हमजा दोरा किये गए चैरिटी को आज तक कोई भी ट्रेस नहीं कर सका है इस समय तक हमजा बेंडलाज की पॉपुलेरिटी अमेरिका और कुछ यूरोपियन कंट्री तक ही सिमित थी फिर साल 2015 में एक ट्यूनेशियन वेबसैट के हवाले से खबर पब्लिश की गई कि हमजा को अमेरिका में डेथ सेंटेंस यानी की मौत की सजा हुई है यह अफवाह अलजीरिया में सोशल नेटवर्क सैट पर फैली और उसके समर्थन में कई फेस्बुक सपोर्ट ग्रूप बनाए गए इस मामले में अलजीरियाई विदेश मंतराले ने उस समय के अमेरिकी राष्ट पती बराक ओबामा से उनकी रिहाई के लिए हश्टक छेप करने की मांग करते हुए एक याची का शुरू की जब यह खबर दुनिया भड़ में हेडलाइन बनाने लगी तब जाकर अलजीरिया में अमेरिकी राजदूत जोन ए पुलाशिक ने अपनी ट्विटर अकॉंट पर लिखा कम्पुटर अपड़ाद को अभी तक बड़े अपड़ादों में शामिल नहीं किया गया है और इस के लिए मौत की सजा नहीं दी जा सकती है इसके बाद मामला शांत हुआ इस समय हमजा बेंडलाज और उसके साथ हैकर अलक्जेंडर एंडरिविच अमेरिका के जेल में बंद है और अपनी सजा काट रहे हैं बीच में कुछ न्यूज पोर्टल और यूट्यूब चैनल ने भी इस बात को बताया था कि उनको फासी दे दी गई है और वहां उस समय भी मुस्कुरा रहे थे जबकि ये सरासर जोटी खबर है इसलिए आपको कहते हैं कि बेजोर जोरा पर सब कुछ सव प्रतिशत सही देखने को मिलेगा कोई समसनी नहीं सिर्फ और सिर्फ सच हमजा ब अनलाज के बाड़े में क्या सोचते हैं हमें कॉमेंट करके जरूर लिखिए हमें आपके कॉमेंट का इंतजार रहता है अंत में एक और जरूरी बात हमने बेजोर जोरा का एक टेलिग्राम चैनल भी बनाया है जहां आपको हमारे सारे वीडियो की लिंक सबसे पहले मिल जा यह वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें आने वाले वीडियो के लिए बेजोर जोरा को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को टच करना ना भूलें थैंक यू सो मच